दोस्तो आज हम सेर कर रहे हैं आलू की बहुत ही डिलीसियस सबजी की रेस्पी जिसे हम थोड़ा अलग तरीके से बनाएंगे बहुत ही लाजबाब रेस्पी है पूरी पराठे के साथ खाने में ये बहुत ही स्वादिश लगती है तो चलिए बनाना सुरू करते हैं तो इसके प्रेष कर लेंगे इसमें हम डालेंगे दो चम्मश सर्सों के दले में देंड़ी बाली ली इसकी जगा काली सरसों भी ले सकते हैं एक गांट मैंनी लशून की लिए दो हरी मिश डालेंगे, एक चम्मच साबू धनिया, आधा चम्मच जीरा, और 7-8 काले मिर्च, एक बड़ी लाइची को मैंने तोड़ कर ली है, एक इंच दालचीनी के टुक्रे डालेंगे, और इसमें दो से तीन चम्मच पानी डालकर हम इनको महीन पीस लेंगे, और देखि हो गया है, तो इसमें हम डालेंगे, एक तेजबत्ता और दो पींच हींग, इसी के साथ हम इसमें डाल रहे हैं, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ठ्यान रखे, इस टाइम गैस का फ्लेम लो रहे, तेल ज्यादा गरम रहेगा, तो मसाले चल जाएंगे, इसलिए यहाँ तेल का टिंपरेचर कम रखें या गैस बंद कर दें, इसके बाद हम ये सर्चो का पेश डाल देंगे, जो हमने पीस कर रखी थी, अगर आपको हल्दी और मिर्च तेल में नहीं डालना है, तो पेश डालने के बाद आप इनको डाल सकते हैं, पर इस तरह से सबजी का कलर बहुत अच्छा आता है, तो सारे पेश्ट को मैंने डाल दी है, इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब जार में लगे मसालों को हम वेश नहीं करेंगे, थोड़ा पानी डाल कर इनको भी हम मसालों में डाल देंगे, और इनको मेंडियम फ्लेम पर 4-5 मिनट तक पका ली है, और देखिए, तेल मसालों से अलग होने लगा है, तो अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे, यहां पर मैंने एक टमाटर को बारिक काट कर ली है, यहां पर आप टमाटर का पेश्ट या प्यूरी भी ले सकते हैं, साथ में स्व यह देखिए, दो-तीन मिनट बाद मसाले हमारे अच्छे से भुन गए है, टमाटर भी सौफ्ट हो गए हैं, साबूत मसालों को हमने पीस कर ली है तो इन में बहुत अच्छी खुसबू आ रही है, अब यहां पर मैंने एक सूखी खटाई ली है, इसकी जगा आप आधा चम कर लेंगे न, सबजी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा, अब हम इसमें यह आलू डाल देंगे, दो-तीन हरी मिर्चे डालेंगे, और इनको मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और दो-तीन मिनट तक भून लेंगे, जिससे मसालों का फ्लेवर आलू में आ जाए, और देखिए, अगर आपको सुखी सबजी खानी हो, तो दो मिनट भूनने के बाद आप इनको ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, ये सर्चो वाली सबजी बहुत टेस्टी लगते हैं, मैं ये सबजी ग्रेवी वाली बना रहे हूं, तो मैं इसमें पानी डाल रहे हूं, तो मैंने य और 2-3 मिनट पकाने के बाद, ये देखिए, हमारी ये सर्चो वाली सबजी बनकर त्यार हो गई है, थोड़ा सा बारी कटववा हरा धन्या डालेंगे, और इनको सर्प कर लेंगे, बहुत ही लाजबाब सबजी बनती है, इनको आप पूरी पराठे, चावल, किसी भी चीज के साथ खाई है, ये सर्चो वाले आलू की सबजी बहुत इस्वादिश लगते है, तो दोस्तों आलू की सबजी तो आपने हज्जारों बार बनाई होगी, एक बार इस तरीके से बना कर देखिए, उम्मीद करती हूं कि आपको ये आलू की सबजी बहुत पसंद आएगी, और पसंद आये तो वीडियो को एक लाइक कर दीजेगा, सेर कर दीजेगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, फिर मिलते हैं एक नई रेस्पी के साथ ध्यन्यवाद.